आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि वन कट Elbow Miter कैसे बनाते हैं। किसी भी डिग्री में आपको बनाना है, 45 degree, 60 degree, 30 degree, अन्य डिग्री, किसी भी डिग्री में आपको बनाना है तो ये तरीके से आप बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। आपका एक एम एम का डिफरेंस नहीं आएगा। तो देखिए, सबसे पहले आपको जब भी बनाते हैं तो आपको क्या करना है, ये, ये मैं फार्मूला ले लिया हूँ ताकि आपको थोड़ा फास्ट बता सकूँ, ताकि तो देखिए जब भी आप बनाते हैं तो सबसे पहले आपको कितना इंच का आपको Pipe है तो आपको Pipe का ओडी मालूम करना है कि आपका Pipe का ओडी कितना है। तो ये दो इंच का लाइन है, इसका ओडी कितना है, सिक्सटी एम एम है, साठ एम एम इसका ओडी है। और इसका ओडी में आप three point one four two से गुणा करते हैं तो आपका सी एफ निकल के आ जाता है। जैसे ये साठ into three point one four two, तो ये आपका one eighty eight point five two आपका ये सी एफ निकल के आ गया। ये तरीके से आप बनाते हैं तो आपको बहुत ही ईजी हो जाएगा बनाने के लिए। तो आपका ये सी एफ मालूम हो गया। अब आपको सी एफ मालूम हो जाता है तो ये आपको डिसाइड करना है कि आप जब भी बनाइए तो आपको आठ सेंटर लाइन कम से कम, ये, ये मैं आठ सेंटर लाइन में बना रहा हूँ, आपको मैं दिखा देता हूँ। ये, ये आप देख सकते हैं वन टू थ्री फोर फाइव, इधर एट है, तो ये आपका आठ सेंटर लाइन ये हो गया। मैं ऑलरेडी आठ सेंटर लाइन मार लिया हूँ ताकि वीडियो लंबा ना हो। तो ऐसे ही आपको आठ सेंटर लाइन मारने के लिए आपको क्या करना है, ये सी एफ भगे आपको जितना सेंटर लाइन में बनाना है, अगर चार में बनाना चाहते हैं तो आप बना सकते हैं, बट आपको मैं कहूँगा कि आप जब भी बनाइए तो आपको आठ सेंटर लाइन में बनाएंगे तो बहुत बेस्ट रहेगा, आपका कटिंग फिटिंग परफेक्ट आएगा, थोड़ा भी आपको ग्राइंडिंग मारने का जरूरत नहीं पड़ेगा। तो जितना सेंटर लाइन में बनाते हैं आप, सोलह सेंटर लाइन, बत्तीस सेंटर लाइन, आठ सेंटर लाइन, तो ये आठ सेंटर लाइन में बना रहा हूँ। तो सी एफ भगे आठ, तो आपका एक का दूरी, तो एक आप स्पीड लेवल से ओडी का हाफ लेके ऐसे लेवल मिला के हाफ लेके मार देते हैं तो आपका ये तो आपका टॉप लाइन निकल के आ जाता है नाइन्टी का या जीरो डिग्री भी बोल सकते हैं आप। तो आपका देखिए, तो एक का दूरी आपको अगर आठ से भाग दे देते हैं सी एफ में, तो एक का दूरी आपका ये वाला दूरी जो मैं मार्क किया है, ये वाला दूरी आपका निकल के आ जाता है ट्वेंटी थ्री पॉइंट फाइव आपका निकल के आ जाता है। तो आपको ट्वेंटी थ्री पॉइंट आठ लाइन ऐसे आपका मार्किंग हो जाएगा। जितना भी डाया का Pipe है सी एफ भगे आप आठ करेंगे और उतना आप मार्किंग करिए, आपका ये हो गया। और ये फार्मूले, ये जो फार्मूला है देखिए फार्मूला, ये फार्मूले से आप कटिंग करते हैं तो आपका एक एम एम का डिफरेंस भी नहीं आएगा। किसी भी डिग्री में ये फार्मूले से आप बहुत ही आसानी से कटिंग कर सकते हैं। तो फार्मूला जो है हमारा, आपको मैं मोबाइल से भी निकाल के दिखा दूंगा ताकि जो भी डाउट है हो जाएगा। तो देखिए ये फार्मूला जो है टेन डिग्री भगे टू, कोस्ट में आपको ये लिखना है टेन डिग्री भगे two cost into pipe OD. आपका जितना ओडी है Pipe का वो ओडी आपको डालना है, जितना डिग्री में बनाना है वो आपको डिग्री डिवाइड टू कर देना है, इंटू Pipe ओडी भगे टू कर देना है आपको। तो ये आपका कटबैक, जैसे ये मैं निकाल के रखा हूँ तो अभी मैं मोबाइल से भी आपको निकाल के दिखा देता हूँ ताकि जो भी डाउट रहेगा वो आपका क्लियर हो जाएगा। आने के लिए तो फार्मूला इसका है टेन डिग्री, यानी हमको मान लीजिए आप सिक्सटी डिग्री में बनाना है तो सिक्सटी डिवाइड टू दे रहा है तो भगे टू भगे टू कोस्ट दे देना है, cost into pipe OD, into pipe OD, OD कितना है सिक्सटी एम एम है तो साठ एम एम ओडी दे दिए, डिवाइड टू कर देना है, भगे टू बराबर कर देते हैं तो आपका ये सत्रह पॉइंट थ्री टू आपका यानी one seven point three two आपका निकल के आ गया। देखिए ये मैं डिवाइड करके रखा हूँ ताकि थोड़ा इजी हो जाएगा। तो देखिए ये आपका हो गया। और देखिए ये ऑलरेडी आपका ये देखिए ये देखिए सत्रह पॉइंट फाइव एम एम आपको मार्किंग कैसे करना है ये भी मैं आपको बताऊंगा, ताकि मार्किंग में बहुत आदमी मिसिंग कर देते हैं। तो आप तो मार्किंग कर लेते हैं बट कटिंग करते हैं तो फिटिंग आपका परफेक्ट नहीं आता है। तो ये सेम इसी तरीके से आपको जितना सेंटर लाइन में बनाना है उतना सेंटर लाइन मार लेना है। एक अगर आठ सेंटर लाइन में बनाते हैं तो आपका एक 90 हो जाएगा, या आप जीरो डिग्री भी बोल सकते हैं। एक आपका ये 45 डिग्री होगा, ये जीरो डिग्री हो जाएगा। सेम आपका ये 90 डिग्री, इधर 45 डिग्री। सेम ऐसे ही आपको भी ऐसे ही मार्किंग कर लेना है। ये आपका एक टॉप लाइन आपको ले लेना है, ये आपका टॉप लाइन हो गया, इसके बैक साइड वाला आपका बॉटम लाइन हो गया। तो जब भी आप बनाइए तो आपको देखिए हमारा कटबैक कितना निकल के आया था, यही फार्मूला है ten degree divide two into sixty pipe OD, pipe OD भगे टू, आप पता ये निकल के आ गया ये सत्रह पॉइंट थ्री टू आपका। तो Pipe में आपको सत्रह पॉइंट थ्री टू ये आपको ऐसे मार्किंग करना है ताकि आपका जो मिसिंग है वो मिसिंग नहीं होगा, और ऐसे ही मार्किंग करना है। मैं आपको मैं बता रहा हूँ, ये सौ से मैं ले लेता हूँ, सत्रह पॉइंट फाइव एम एम आपका ये हो गया, आपका सत्रह पॉइंट फाइव एम एम, सत्रह पॉइंट फाइव एम एम आपका ये हो गया। सेम आपको ये सत्रह पॉइंट फाइव एम एम हो गया। तो इस पे आपको कितना आदमी क्या करते हैं, इसका हाफ लेके सत्रह पॉइंट फाइव से इसका हाफ ये फोर्टी फाइव में मार देते हैं। तो आपको ऐसा नहीं करना है, आपको ये सत्रह पॉइंट फाइव एम एम आया निकल के, तो आपको आगे देखिए कि आप आपको ये आपका 45 डिग्री हो जाता है, ये भी 45 डिग्री, ये 90 डिग्री हो जाता है। तो ये आपका 17.5 mm आपका ये निकल के आया, ये 45 डिग्री है। तो साइन आपको साइन 45 डिग्री 45 बराबर कर देंगे और बराबर करके इंटू कर देते हैं। ये कटबैक कितना आया था निकल के 17.5, तो वन सेवन पॉइंट फाइव आपका बारह पॉइंट थ्री सेवन आपका निकल के आ गया। तो 12 एम एम आप मार्क कर देते हैं। ये वाला 45 में, ये वाला यहाँ से हो गया, ये हो गया 12 एम एम। सेम आपको इसमें भी, इसमें भी 12 एम एम ये यहाँ से आपको मार्किंग कर लेना है। आपका एक एम एम का डिफरेंस नहीं आएगा, ये मैं गारंटी दे रहा हूँ। आप ये फार्मूले से, ये तरीके से आप बनाइए। ये आपका 12 एम एम हो गया। तो देखिए ये आपका 30, ये आपका 17 एम एम, ये 17.5 एम एम, ये और 12 एम एम ये, और ये 0 डिग्री हो गया आपका 0। और ऐसे आपको मैचिंग करना है। ऐसे अभी मैं मार्किंग करके दिखाऊंगा। सेम आपको बैक साइड में ये सेम इसके बॉटम साइड में आपको अपोजिट मार्किंग करना है। इधर अभी ये वाला इधर मार्किंग की तो सेम इसका बॉटम साइड में ये साइड आपको मार्किंग करना है। ये साइड इधर मार्किंग किए थे टॉप में, बॉटम में आपको इधर मार्किंग करना है। ये आपका 17.5 एम एम ये हो गया। सेम आपको ये कितना निकल के आया था, 12.24 आया था आपका निकल के, तो ये 45 में 12.24 आपको मार्किंग कर देना है। ये 12.24 ये आपका हो गया। सेम इधर भी ये आपका अब 0 डिग्री हो गया। सेम इसमें भी 45 में आपको मार्किंग कर देना है। ये हो गया। तो देखिए अभी हम लोग का ये जो मार्किंग है वो मार्किंग हो गया। सेम आपको थोड़ा मैं बता देता हूँ ताकि जो भी डाउट है वो क्लियर हो जाएगा। ये आपका टॉप लाइन हो गया, ये आपका फार्मूला इधर सामने आ गया। और देखिए ये फार्मूला हो गया 10 डिग्री, 60 डिग्री में अभी बना रहे हैं हम लोग, ठीक है। तो ये 10 डिग्री भगे 2 इंटू Pipe ओडी, ये ओडी है, ये, ये 60 एम एम Pipe का ओडी है, डिवाइड 2 हो गया और ये 17.32 आपका कटबैक निकल के आ गया। तो ये 17 एम एम मार्क किए, ये साइन 45 डिग्री का मान 12 एम एम होता है। आपको सेम मोबाइल से साइन 45 डिग्री किसी भी डिग्री आता है आपको, तो ये डिग्री आपको साइन 60 डिग्री जितना आप साइन 67.5 डिग्री अगर 16 सेंटर लाइन में बनाते हैं तो 22.5 डिग्री आपका आएगा। तो ये साइन 45 डिग्री इंटू कर देते हैं। ये कटबैक कितना निकल के आया था, ये ना, ये 90 डिग्री के लिए 17 पॉइंट ये आपका निकल के आया था, 17.32 आपका निकल के आया था। तो साइन 45 डिग्री इंटू 17 कर देना है, आप बराबर कर देते हैं तो आपका ये 12 एम एम निकल के आया। तो 12 एम एम आपको ये मार्किंग करना है। ये नहीं कि आपको 17 एम एम आया तो 17 एम एम का हाफ इधर मार्क करेंगे तो आपका रॉन्ग हो जाएगा। तो ये आप ध्यान में रखिए, जब भी अगर आप 8 सेंटर लाइन में बनाते हैं तो ये वाला सेंटर का आपका 45 डिग्री होगा, ये 90 डिग्री होगा, ये 0 डिग्री होगा। सेम बॉटम में भी यही प्रोसीजर आपको फ्लो करना है। और ये हो जाता है तो आपको सेम मार्किंग कर लेना है। अभी आपके पास रेप राउंड पट्टी है तो रेप राउंड पट्टी से मार्किंग कर सकते हैं, या आपके पास स्टील, नॉर्मल स्टील है, मेरे पास अभी स्टील नहीं है तो मैं इससे आप मैं बेंड करता हूँ। सेम आपको ऐसे ही आपको ये सब फॉलो करना है, ऐसे आपको बेंड करके ऐसे आपको ये वाला में मैचिंग करना है। सेम ऐसे आपको पकड़ के और ये ऐसे पकड़ के आपको इसको मार्किंग कर लेना है। आपका एक एम एम का भी डिफरेंस नहीं आएगा। ऐसे आप मार्किंग करते हैं तो आपका परफेक्ट भी आ जाएगा। सेम आपको बॉटम में भी ऐसे ही आपको मार्किंग करना है। ऐसे आप अगर मिलाते हैं ना तो आपका परफेक्ट मिलेगा। अगर आपके पास स्टील पट्टी है ना तो आपको एक एम एम का डिफरेंस भी नहीं आएगा और मार्किंग भी आपका परफेक्ट हो जाएगा। ऐसे आपको मिला के ऐसे पकड़ के, और अगर रेप राउंड पट्टी आपके पास है तो और परफेक्ट आएगा, ठीक है। ऐसे आपको मिला के, ऐसे आपको मिला के सेम आपको ये जीरो डिग्री में ला के ऐसे मैचिंग कर देना है। ये थोड़ा टेपर हो गया ये, तो देख सकते हैं अभी मैं मार्किंग करके तैयार हो गया। ये आपका बॉटम लाइन, ये 90 डिग्री, ये आपका 45 डिग्री, ये 0 डिग्री, सेम आपका ये 45, ये 0 डिग्री, सेम ये टॉप लाइन में ये 90 डिग्री का इधर आपको मार्किंग किया हुआ है 17 एम एम, ये आपका ये 12 एम एम ये मार्किंग किया हुआ है, सेम 45 में ये 12 एम एम मार्किंग किया हुआ है, ये 0 डिग्री। सेम ऐसे आप रेप राउंड पट्टी से ऐसे मार्किंग करते हैं तो आपको मार्किंग करेंगे तो ऑटोमेटिक आप काम करते हैं ये फील्ड में, तो आपको जब जॉब पे जाएंगे तो ऑटोमेटिक आपको आगे चाल मिलता जाएगा, कैसे काम करना है कैसे नहीं करना है। मेरे पास रेप राउंड पट्टी नहीं है बट फिर भी आपका परफेक्ट कटिंग आएगा, इसलिए कि मार्किंग थोड़ा देखने में अच्छा नहीं आया बट आपको परफेक्ट ये मार्किंग हुआ है। तो सेम आपको ऐसे ही मार्किंग कर लेना है और ऐसे मार्किंग करके आपको इस पे सेंटर पंच मार लेना है, ठीक है। इस पे सेंटर पंच मार के अभी मैं कटिंग करके आपको मैं दिखाऊंगा कि ये हमारा 60 डिग्री में है या नहीं है। तो सेम आपको ऐसे ही मार्किंग करना है और ऐसे मार्किंग करके और ये फार्मूले से आप बहुत ही आसानी से आप बनाइए, आपका एक एम एम का भी डिफरेंस नहीं आएगा। आइए मैं कटिंग करके आपको दिखाता हूँ कि हमारा 60 डिग्री में है या नहीं है। मैं चेक भी कराऊंगा आपको, अगर 60 डिग्री कैसे चेक करते हैं तो ये भी आप चेक कर सकते हैं। तो ये आइए मैं कटिंग करके दिखाता हूँ आपको।
तो ऐसे ही आपको कटिंग करना है और कटिंग करके आप फिटिंग करिए। और आपको अगर डिग्री चेक करना नहीं आता है तो ये वाला वीडियो आप जाके देखिए, आपको परफेक्ट मालूम हो जाएगा। किसी भी डिग्री में है तो आप ये तरीके से बहुत ही आसानी से आप डिग्री चेक कर सकते हैं। नहीं तो अगर इसमें मैं ये बताने लगूँगा कि इसका डिग्री कैसे चेक करते हैं तो थोड़ा वीडियो और लंबा हो जाएगा, इसलिए ये वाला वीडियो आप जाके देखिए, आपका परफेक्ट आप डिग्री चेक करना सीख जाएंगे। और दोस्त प्लीज़ वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिए और सब्सक्राइब करिए। आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।